अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे। आज हम जो लेसन पढ़ने जा रहे हैं वो है class 6th science, उसका chapter number 9, the living organisms and their surroundings. तो सबसे पहले हम देखेंगे कि एक Living Organism क्या होता है। लिविंग आपको पता ही है, जिसमें लाइफ हो, जो जानदार हो, ठीक। ऑर्गेनिज्म कोई भी लाइक बैक्टीरिया से लेके हम देखते हैं बाकी छोटे से ऑर्गेनिज्म से लेके इंसान से लेके जानवर, सब कुछ, और पेड़ पौधे जिनमें भी जान हो, जिनमें भी सेलुलर रेस्पिरेशन वगैरह होता हो, रेस्पिरेशन, एक्सक्रीशन, एटसेट्रा एटसेट्रा, ये सब चीज़ें जिनको हम सिंपली बोलते हैं जानदार चीज़ें, उनको हम Living Organisms बोलते हैं, ठीक। और and their surrounding, surrounding means इर्द गिर्द, जो उनके इर्द गिर्द जिसमें वो रहते हैं, जिस माहौल में वो रहते हैं, उनके आसपास क्या है, कौन से पेड़ पौधे हैं, कौन से नाले हैं या लेक हैं या दरिया हैं, या उनके आसपास और कोई ऑर्गेनिजम्स हैं डिफरेंट टाइप्स के, तो वो उनका सराउंडिंग बन जाता है। तो इस लेसन में हम पढ़ेंगे डिफरेंट Living Organisms का डिफरेंट के डिफरेंट सराउंडिंग्स। सपोज़ अगर यहाँ पे एक एक्टिविटी दी गई है, अगर आप किसी जगह जाएंगे, आप वहाँ पे देखेंगे कोई रिवर या कोई फॉरेस्ट या कोई माउंटेन वगैरह वगैरह, ये सब चीज़ें। अगर आप डिफरेंट एरियाज़ में जाएंगे तो वो आपको बिल्कुल डिफरेंट दिखेंगे। अभी आप जहाँ पे हैं सपोज सेवर, सेवर में एक तरह के पेड़ होंगे, वहाँ पे पहाड़ों पे एक तरह के पेड़ होंगे, दूसरे एक तरह के ऑर्गेनिजम्स होंगे, वहाँ पे अगर शेर होगा, भालू होगा, ये सब। तो अब अगर आप आएंगे सपोज़ श्रीनगर में, तो श्रीनगर में ये ऐसे पेड़ आपको नहीं दिखेंगे, वहाँ पे डिफरेंट पेड़ होंगे, वहाँ पे शेर भालू वगैरह नहीं होंगे। इसी तरह अगर आप जाएंगे डेजर्ट में, डेजर्ट में कैमल होगा, बहुत ज़्यादा गर्मी होगी, पहाड़ नहीं होंगे। तो डिफरेंट एरियाज में डिफरेंट तरह के ऑर्गेनिज्म पाए जाते हैं, डिफरेंट तरह के Living Organism पाए जाते हैं, ठीक। और सराउंडिंग भी उनकी डिफरेंट होती है। तो हम यहाँ पे देखेंगे, अब आप बोलेंगे मुझे कि सर ये जो Living Organisms हैं क्या ये हर एक जगह पे हैं? बिल्कुल है। आप अगर देखेंगे अपने घरों में, अपनी अलमारी आप खोलेंगे, वहाँ पे भी Living Organisms होंगे, कोई स्पाइडर होगा या कोई छोटा सा इंसेक्ट होगा। इवन जो वोल्केनोज होते हैं, लावा, जहाँ से वो लावा बहता है, तो वहाँ पे इतनी ज़्यादा हीट होती है, वहाँ पे भी आपको Living Organism दिखेंगे उस वोल्केनो में भी। Even Arctic regions, Antarctica, Arctic Arctic regions जहाँ पे बहुत ज़्यादा ठंड होती है, वहाँ पे भी आपको Living Organism दिखेंगे। तो आप एक लिस्ट अगर बनाएंगे आपके घर में कौन कौन से Living Organism हैं, अभी दिखते कपबोर्ड में कौन से हैं, बाहर वरंडा पे कौन से हैं, रूम में कौन से हैं। तो आपको आप एक लिस्ट बना दीजिए वो वाला, फिर आप बाहर जाइए, बाहर आप दूसरा लिस्ट बनाइए, घर के बाहर कौन कौन से ऑर्गेनिजम्स हैं। तो आपको आप देखोगे डिफरेंट वैरायटी के हैं, अंदर एक तरह के हैं, बाहर दूसरे तरह के हैं। बाहर आपको अर्थवर्म दिखेगी, वो अंदर घर में नहीं होगी। तो ऐसे ही अगर आप फिर जाओगे दूसरे मोहल्ले में, दूसरे गाँव में, दूसरे शहर में, दूसरे बिल्कुल एरिया में, तो यहाँ पे एक चीज़ है, कंसेप्ट है एनवायरनमेंट। एनवायरनमेंट आपने वर्ड सुना होगा हमेशा। एनवायरनमेंट क्या होता है? जो आप, जो भी आप अपनी सराउंडिंग में आपके इर्द गिर्द देखोगे, चाहे लिविंग हो या नॉन लिविंग हो या फिजिकल हो, लाइक पहाड़ हो, पे माउंटेन्स हो या केमिकल हो, ये सब कुछ एनवायरनमेंट कहलाता है। लाइक आपके इन शॉर्ट आपके इर्द गिर्द जो भी है वो आपका एनवायरनमेंट है, ठीक। अब उसमें दो तरह की चीज़ें, दो तरह के कंपोनेंट्स होते हैं एनवायरनमेंट में। एक होता है बायोटिक, एक एबायोटिक कंपोनेंट्स। बायोटिक वो चीज़ें हैं एनवायरनमेंट में जो लिविंग होती है। बायोटिक, बायो मीन्स लाइफ। तो लाइक आपके पेड़ हैं, पेड़ पौधे, आपके जो जानवर होते हैं साइड में, आप गाय होती है, इंसेक्ट्स होते हैं, बर्ड्स होती हैं, ये सब बायोटिक कंपोनेंट में है। एबायोटिक क्या, ए, ए मीन्स जब किसी चीज़ के सामने ए आता है एबायोटिक, वो मीन्स लाइफ के बगैर। तो उसमें नॉन लिविंग कंपोनेंट्स होते हैं, लाइक मिट्टी होती है, पानी होता है, हवा होती है, ये सब एबायोटिक कंपोनेंट्स। तो बायोटिक प्लस एबायोटिक कंपोनेंट्स मिला के आपकी सराउंडिंग बनाती है, ठीक। तो अब अगर देखेंगे आप डिफरेंट ऑर्गेनिजम्स कहाँ कहाँ पे रहते हैं। अगर आप सपोज किसी कैमल को आप कहाँ पे देखोगे, जो कैमल होता है ऊँट, उसको आप कहाँ पे देखोगे? आप हिमालयाज में देखोगे, माउंटेन्स में, या आप उसको बर्फ़ में देखोगे, या फिर आप उसको डेजर्ट में देखोगे। इनफैक्ट डेजर्ट में। ऐसे याक जो होता है, याक बहुत ठंड एरिया में होगा, माउंटेन्स पे। वो जो मछलियाँ होंगी वो पानी में होंगी। ऐसे क्रैब्स होंगे या शार्क होगी वो सी में होंगे। और एंट्स, चींटियाँ हों, वो हर बहुत सारी लोकेशंस पे होंगे। सो इससे हमें पता चलता है कि डिफरेंट ऑर्गेनिजम्स डिफरेंट जगहों पे रह, रहने के लिए बनाए गए हैं, जिसको हम कहते हैं अडेप्टेशन। अडेप्टेशन, अगर अडेप्टेशन से पहले हम देखेंगे हैबिटेट। हैबिटेट एक कंसेप्ट टर्म है। हैबिटेट क्या होता है? हैबिटेट आप सिंपल टर्म में देखें, हैबिटेट घर होता है। कोई एक ऑर्गेनिज्म कहाँ पे किस रीजन में रहता है वो उसका हैबिटेट होता है, जो उसको शेल्टर दे, फूड दे, या जहाँ पे वो रहे, जहाँ पे अपनी लाइफ गुजारे, वो उसका हैबिटेट बन जाता है। आपका हैबिटेट अभी क्या है? आपका घर। ऐसे ही अब मछली का हैबिटेट क्या है? वाटर, ठीक। कैमल का हैबिटेट क्या है? डेजर्ट, ठीक।
तो अब इसी तरह देखिए अब अब डिफरेंट हैबिटेट्स के लिए ऑर्गेनिजम्स डिफरेंटली अडेप्ट होते हैं। अडेप्ट होना मतलब होता है जब एक ऑर्गेनिज्म में बहुत टाइम टाइम कुछ चेंज आती है बॉडी में, ताकि वो एक जगह में रहने के उसके काबिल हो जाए तो उसको हम कहते हैं अडेप्ट होना, अडेप्टेशन। तो आप अभी हम अडेप्ट किस किसके लिए हुए हैं? हम अडेप्ट हुए हैं ऐसे ही प्लेन्स में रहने के लिए, जहाँ पे हवा हो, ये सब। अगर हम पानी में रहेंगे, वहाँ हम मर जाएँगे, क्योंकि हम वहाँ वहाँ के लिए अडेप्ट नहीं हुए हैं रहने के लिए। पानी के लिए मछलियाँ अडेप्ट हो गई है। अगर मछली को हम बाहर निकालेंगे तो वो मर जाएगी। इसी तरह से कैमल है। कैमल अडेप्ट हुआ है किसके लिए? डेजर्ट के लिए। कैसे अडेप्ट हुआ है कैमल डेजर्ट के लिए? उसने कुछ, उसमें कुछ चेंज आई है अब वक्त के साथ। लाइक उस, उसकी जो टांगें होती हैं वो बहुत लंबी होती हैं ताकि उसकी बॉडी जो डेजर्ट होता है वहाँ पे रेगिस्तान, वहाँ पे बहुत ज़्यादा हीट होती है, बहुत ज़्यादा गर्मी होती है। दिन को रात को बहुत ज़्यादा ठंड होती है। तो अगर वो जो रेत है वो बहुत ज़्यादा गर्म होती है, अगर उसकी बॉडी नीचे होगी तो रेत की वजह से उसको बहुत ज़्यादा गर्मी लगेगी, वो जल जाएगा। तो टांगें लंबी होने की वजह से उसकी बॉडी बहुत ऊपर रहती है। अगर आपने देखा भी होगा, किसी ने अगर ऊँट देखा होगा, बहुत ऊँचा होता है वो, तो उससे उसकी बॉडी बचती है हीट से। और जब वो यूरिन एक्सक्रीट करता है, पेशाब करता है, तो वहाँ पे क्या होता है, वो बहुत कम क्वांटिटी में करता है, एक्सक्रीशन भी करता है तो बहुत खुश्क होता है उसका फेसेस। उससे क्या होता है, उसका डंक बहुत खुश्क होता है। उससे क्या होता है, उसका बॉडी से पानी वेस्ट नहीं होता है, लाइक वो उसकी, उसको स्वेट भी बहुत कम आता है, उसकी वजह से उसकी बॉडी से वाटर लॉस नहीं होता है। इसीलिए हम कहते हैं कि कैमल बहुत बहुत दिनों तक पानी के बगैर रह सकता है। तो वो ऐसे ही अडेप्ट हुआ है किसके लिए? डेजर्ट के लिए। अब अगर हम डेजर्ट में अपनी किसी सपोज गाय को गाय को रखेंगे, वो वहाँ पे मर जाएगी, क्योंकि उस, उसकी बॉडी छोटी है, वो एक्सक्रीशन करती है, बहुत पानी होता है उसमें, वो बहुत दिनों तक पानी के बगैर नहीं रह सकती जो डेजर्ट में नहीं होता, तो वो अडेप्ट नहीं है उस उस सराउंडिंग के लिए। अब फ़िश आप देखोगे, फ़िश अडेप्ट है पानी के लिए, उसकी बॉडी वो बहुत स्मूथ होती है, स्केल्स होती है, उसको फिन्स होती हैं पानी में तैरने के लिए, उसको गिल्स होती हैं साइड में ऑक्सीजन लेने के लिए पानी में से। तो वो अगर फिर अगर हम फ़िश को रखेंगे डेजर्ट में तो वहाँ उसको पाँच मिनट में मर जाएगी वो, ठीक। तो इसीलिए अब इनको हम कहते हैं दो डिफरेंट टाइप्स के हैबिटेट बन जाते हैं ऑन the basis of कौन कहाँ पे रहता है। एक हैबिटेट एक जो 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 ऑर्गेनिजम्स या जो प्लांट्स लैंड पे रहते हैं उस हैबिटेट को हम कहते हैं terrestrial habitat. Like terrestrial habitat कौन सा होता है? फॉरेस्ट्स होते हैं terrestrial habitat, deserts, mountain mountain regions, plains. तो यहाँ पे जो भी रहते हैं, जो ऑर्गेनिज्म रहेंगे इस हैबिटेट को हम कहेंगे टेरेस्ट्रियल हैबिटेट। दूसरा होता है एक्वेटिक हैबिटेट।
एक्वेटिक हैबिटेट क्या होता है? Aqua means water. Aquatic habitat वो जगह, वो घर किसी ऑर्गेनिज्म का जो पानी में हो, जो ऑर्गेनिज्म पानी में रहे। लाइक पानी के हैबिटेट कौन से? रिवर्स हैं, पॉन्ड्स हैं, लेक्स हैं, ओशंस हैं, सी है, तो ये बन जाते हैं एक्वेटिक हैबिटेट। ठीक। तो अब हम आज के लिए इतना ही पढ़ेंगे। नेक्स्ट नेक्स्ट लेक्चर कल हम पढ़ेंगे, इस लेसन का कंटिन्यू करेंगे। डिफरेंट हैबिटेट्स जो हैं, टेरेस्ट्रियल हैबिटेट्स, उसमें डेजर्ट्स हैं, माउंटेन रीजन्स हैं, ग्रास लैंड्स हैं, या एक्वेटिक हैबिटेट्स जो है, ओशंस, पॉन्ड्स, लेक्स, उनमें कौन कौन से ऑर्गेनिज्म पाए जाते हैं, क्यों पाए जाते हैं, और लिविंग बींग्स के करेक्टरिस्टिक्स क्या है, क्या सब लिविंग बींग्स को फूड की ज़रूरत है, कैसे ग्रो होते हैं, तो वो हम पढ़ेंगे अब कल के लेक्चर में इंशाल्लाह। कल तक, तब तक आप ये जो हमने आज का पढ़ा ये अच्छे से पढ़िए। सराउंडिंग क्या होती है, हैबिटेट क्या होता है, डिफरेंट अडेप्टेशन क्या होती है। और एक चीज़ है जो मैं अभी बताऊंगा, एक्लेमेटाइजेशन। एक्लेमेटाइजेशन क्या होती है? अडेप्टेशन होती है जो लॉन्ग टर्म परमानेंट, जो कम्प्लीटली हमारे अंदर चेंज आती है किसी जगह रहने के लिए। सपोज़ अगर हमारे अंदर फिन्स आएंगी, वो फिश की तरह स्केल्स बन जाएंगी, तो हम पानी में रहने के काबिल हो जाएंगे, तो हम अडेप्ट होंगे पानी के लिए, जो है बहुत ज़्यादा टाइम लगता है। दूसरी प्रोसेस है जो शॉर्ट टर्म के थोड़े सी टाइम के लिए हम किसी जगह के लिए फिट होते हैं। सपोज़ आपको अभी जाना है माउंटेन में, वहाँ पे हवा कम होती है, वहाँ पे आपको नोज़ ब्लीडिंग होती है, तो या ठंडी में आपको जाना है, वहाँ पे आपकी बॉडी कुछ अपने अंदर चेंज लाती है। लाइक कुछ दिनों में आप वहाँ पे एडजस्ट हो जाते हो, जैसे कहते हैं हम एडजस्ट हो गए अब इस प्लेस के लिए, तो उस थोड़े से एडजस्ट होने को हम एक्लेमेटाइजेशन कहते हैं। एक्लेमेटाइ वो फिर रिवर्स होती है, लाइक जब हम वापस अपनी जगह आते हैं तो हमारे अंदर जो चेंज आई थी वो फिर से वापस हो जाती है। ठीक, तो ये अडेप्टेशन से डिफरेंट है। तो अब कल हम पढ़ेंगे बाकी हैबिटेट्स में कैसे कैसे ऑर्गेनिज्म पाए जाते हैं, Living Organisms.